नीट परिक्षा से जुडियस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं नीट पर सुप्रिम कोट ने अपना फैसलाज सुरक्षित किया है बताने कोट ने कमेटी परिक्षा को सुपी बनाया जानी के लिए कहा है और 30 सितंबर तक केंदर को रिपोर्ट देने को भी कहा है कोट ने 23 चुलाई को 40 याचिकाओ पर सुनवाई के बाद ये फैसलाज सुरक्षित रख लिया है अगर तब कोट ने कहा था कि नीट की परिक्षा दोबारा नहीं होगी पूरी परिक्षा में गरबड़ी होने के परियाप्त सुबूत नहीं मिले है अगर जाच की दौरान कोई दोशी पाया जाता है तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी जिहां इस वक्त की बड़ी खबर आपको नीट मामले से जुड़ी बता रहे हैं नीट पर सुपनिम कोट ने अपना फैसला सुरक्षित किया है परिक्षा केंदर बनाने की प्रिक्रिया पर सुधार करने के निर्देश दिये है कमेटी परिक्षा के सोपी बनाया जाने की निर्देश दिये है और 30 सितंबर तक केंदर को कमेटी द्वारा रिपोर्ड सुपने का भी निर्देश दिया है